गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, स्टार्ट करेंगे हम आज का टॉपिक। और आज का टॉपिक है हमारा GENETICS NUMERICALS। ये CHAPTER5 से आ, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उनको आ, करवाने जा रही हूँ मैं। तो स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। In a plant red flower red fruit is dominant over yellow fruit and tallness is dominant over shortness. Red dominant है यानी कैपिटल आर डोमिनेंट है, स्मॉल आर रेसेसिव है यानी येलो रेसेसिव है, टॉलनेस डोमिनेंट है और शॉर्टनेस रेसेसिव है। If a plant with genotype R R T T, यहाँ पर कह रहा है कि आर आर टी टी को क्रॉस कराना है किससे, small R small R T T से, ठीक है। और उसके बाद हमें इसमें से अपना ऑप्शन चूज़ करना है। तो कैसे बनेंगे प्लांट? तो अगर हम इससे पहले गैमीट बना लेते हैं तो हमारे दो तरह के गैमीट बनेंगे, एक आर कैपिटल टी और एक R small T. R capital T और कैपिटल आर स्मॉल टी। यहाँ से बनाएंगे तो हम एक ही जैसे बनेंगे, small R small T and small R small T, ठीक है, इसी टाइप के बनेंगे। अब हम इन्हें जब क्रॉस कराएंगे तो आ, हम चेकर बोर्ड से भी करा सकते हैं इसको क्रॉस। यहाँ पर आ गया हमारा capital R capital T capital R small T, और यहाँ आ गया हमारा ये R R T R T एक जैसे ही है, इसलिए मैं एक ही को करा रही हूँ यहाँ पर। तो capital R small R capital T small T capital R small R small T small T, ठीक है। दोनों को नहीं कराया क्योंकि दोनों से एक ही जैसे बनते हैं। तो यहाँ पर क्या बनेगा, ये रेड और टॉल, और ये भी क्या है, रेड एंड शॉर्ट। तो अब ये पूछ क्या रहा है, ऑप्शन में क्या दे रहा है, twenty five percent will be tall, नहीं ट्वेंटी फाइव परसेंट तो टॉल नहीं है, फिफ्टी परसेंट टॉल हैं और फिफ्टी परसेंट टॉल हैं और फिफ्टी परसेंट शॉर्ट हैं। तो fifty percent will be tall with red fruit, तो सेकेंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो गया, fifty percent will be tall with red fruit, और फिफ्टी परसेंट क्या है, शॉर्ट विद रेड फ्रूट, ठीक है। Fifty percent will be tall with red fruit and fifty percent will be short with आपका रेड फ्रूट, ठीक है। तो फिफ्टी परसेंट यानी बी ऑप्शन करेक्ट हो गया। Next question, in pea plant yellow seeds are dominant over green seeds. Yellow seed dominant है ग्रीन सीड पे। If the heterozygous yellow seeded plant, heterozygous, heterozygous का मतलब हो गया कैपिटल वाई स्मॉल वाई, यानी दोनों जीन्स अलग अलग हों, capital Y small Y. Plant is crossed with green seeded plant, उसको ग्रीन सीडेड प्लांट से कराना है क्रॉस। तो एक पेरेंट ये हो गया और एक पेरेंट ये हो गया। What ratio of yellow and green seeded plant would you expect in F one generation? कैसे प्लांट आएंगे, येलो और ग्रीन का क्या कॉम्बिनेशन आएगा, कितना रेशियो आएगा। तो गैमेट्स बना लें, capital Y small Y small Y small Y. फिर वापस से हम इसका भी चेकर बोर्ड बना लेते हैं। एफ वन जनरेशन हमको निकालना है।
कैपिटल वाई स्मॉल वाई, यहाँ पर भी मैं एक ही से करा रही हूँ क्योंकि दोनों सेम हैं, ठीक है। तो मैं एक ही से क्रॉस करा रही हूँ। यहाँ हमने इसके गैमीट्स बना लिए, capital Y small Y heterozygous, और इसके एक ही जैसे बनेंगे स्मॉल वाई स्मॉल वाई, ये हमारे बन गए हैं गैमीट्स। अब इन्हें हम क्रॉस कराएंगे, ठीक है। तो ये हम क्रॉस कराएंगे तो हमारी एफ वन जनरेशन आएगी। तो यहाँ पर हमने लिखा स्मॉल वाई, तो कैपिटल वाई स्मॉल वाई और स्मॉल वाई स्मॉल वाई, ये कैपिटल वाई स्मॉल वाई है, ठीक है। तो यहाँ पर कराया capital Y small Y small Y small Y, तो कैपिटल वाई स्मॉल वाई यानी ये तो हो गई येलो, और स्मॉल वाई स्मॉल वाई ये हो गई ग्रीन। तो क्या होगा यहाँ पर फिफ्टी परसेंट येलो आ गए और फिफ्टी परसेंट ग्रीन आ गए। Fifty percent yellow and fifty percent green, यानी इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो गया। यहाँ पर हमने दो तरह के गैमीट्स बने, यहाँ पर एक जैसे गैमीट बने, जब उनको क्रॉस कराया तो capital Y small Y small Y Y आ गया, यानी yellow and green, fifty percent yellow and fifty percent green, तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a couple has six daughter, six daughters, what is the possibility of their having a girl next time? क्या पॉसिबिलिटी है कि अब उसके, अ, जो गर्ल चाइल्ड है वो होगी? तो देखिए यहाँ पर हमें पता होता है जब हम एक्स एक्स वाई को क्रॉस कराते हैं तो हमें पता होता है कि एक्स एक्स और एक्स वाई जब हम क्रॉस कराते हैं सेक्स डिटर्मिनेशन वाला, तो फिफ्टी परसेंट चांस होता है इसमें, अ, गर्ल का और फिफ्टी परसेंट चांस होता है बॉयज़ का, ठीक है। तो चाहे वो सिक्स्थ चाइल्ड हो चाहे वो सेवन्थ चाइल्ड हो, फिफ्टी परसेंट चांस किसका होगा हमेशा, गर्ल चाइल्ड का। तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट होगा, चाहे उसके, अ, सिक्स डॉटर्स हो गई हैं फिर भी फिफ्टी परसेंट चांस है, क्योंकि जैसा स्पर्म फर्टिलाइज करेगा ओवा को उसी टाइप से वो फॉर्मेशन होगी गर्ल और बॉय की। In hybridization capital T small T small T T give rise to progeny of the ratio. अब वापस से हम इसे क्रॉस कराएंगे, सो कैपिटल टी स्मॉल टी और स्मॉल टी टी को, तो यहाँ से वही सेम आ जाएगा। अगर हम यहाँ पे चेकर बोर्ड बना लेते हैं एक छोटा सा, तो देखो क्या आ गया, कैपिटल टी स्मॉल टी और स्मॉल टी, तो कैपिटल टी स्मॉल टी और स्मॉल टी स्मॉल टी, तो क्या आ गया रेशियो, टॉल आ गए और ड्वार्फ आ गए। कौन से रेशियो में, वन इस टू वन में, capital T small T small T small T one is to one ratio में आ गए। प्रोजेनी कैसी बन गई, fifty percent tall fifty percent dwarf या वन इस टू वन रेशियो में। Next, a normal vision man whose father was colour blind. Normal vision man है जिसके फादर कलर ब्लाइंड है, तो अगर फादर कलर ब्लाइंड है तो फादर से तो मैन के पास क्या आएगा, वाई आएगा, और कलर ब्लाइंड है की जो जीन होती है वो एक्स पे होती है, तो ये तो नॉर्मल विजन हो गया।
यानी एक्स वाई, ठीक है, इस पे नहीं आएगा COLOURBLINDNESS की। Marriage a woman whose father was also colour blind, normal, um, uh, woman जो है उसके फादर भी कलर ब्लाइंड थे, तो इसका मतलब उसके पास एक्स आया है जो क्या होगा, X C Y, X C X, father जो क्योंकि कलर ब्लाइंड थे, ये हो गई carrier. They have their first child as a daughter, what are the chances that this child would be colour blind. अब हमें ये देखना है कि क्या चांसेस हैं, तो अब हम इसे क्रॉस कराएँगे, तो वापस से हम इसका चेकर बोर्ड बना लेते हैं। तो यहाँ पे देखो एक्स और एक्स सी और एक्स वाई, ठीक है, X X, X X C, X Y, X C Y. तो अब देखो ये क्या आया, एक तो ये एक्स वाई है और ये एक्स सी वाई है, तो ये क्या क्या आ गया, एक्स एक्स, ये तो नॉर्मल हो गई, नॉर्मल, अ, जो है डॉटर ना, तो नॉर्मल डॉटर हो गई, नॉर्मल डॉटर, ये कैरियर डॉटर हो गई, ये नॉर्मल सन हो गया और ये कलर ब्लाइंड सन हो गया। अब वो क्या पूछ रहा है, child would be colour blind, first child, what are the chances that this child would be colour blind. तो यहाँ पर क्या हुआ, क्या चांसेस हैं कि, आ, उस father was also, they have their first child as a daughter, what are the chances that this child would be daughter. Daughter के लिए ना द फर्स्ट चाइल्ड, तो डॉटर यहाँ पर क्या है, कलर ब्लाइंड है, कलर ब्लाइंड तो नहीं है डॉटर, ये तो कैरियर डॉटर है, कलर ब्लाइंड नहीं है, तो चांसेस क्या होगा यहाँ पे 0%, क्योंकि यहाँ पर ये कैरियर है, कलर ब्लाइंड नहीं है, तो COLOURBLINDNESS के चांसेस क्या हो गए 0%। ये कलर ब्लाइंड नहीं है, ये कैरियर है, ये नॉर्मल डॉटर है, ये कैरियर डॉटर है। डॉटर के बारे में पूछ रहा है तो कलर ब्लाइंड नहीं है, मतलब 0%। कलर ब्लाइंड कब होती, जब दोनों के ऊपर एक्स ही होता, यानी यहाँ पर हमने जो मेल दिखाया वो नॉर्मल दिखाया, अगर मेल भी कलर ब्लाइंड होता और फीमेल कैरियर होती तो डॉटर कलर ब्लाइंड आती। कलर ब्लाइंड डॉटर होने के लिए मेल को कलर ब्लाइंड होगा तभी वो आ सकती है, जब दोनों एक्स पे सी हों। अब है next, blue eyed, blue eye colour is recessive to brown eye colour. Blue eye जो है वो रेसेसिव है, ब्लू आई रेसेसिव है यानी हम उसको रिप्रेजेंट करेंगे स्मॉल बी, स्मॉल बी से, एंड ब्राउन आई इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे कैपिटल बी बी से। A brown eyed man whose mother was blue eyed, brown eye man है जिसकी मदर जो थी वो ब्लू आई थी, यानी जो मैन हुआ वो क्या हो गया, capital B small B heterozygous हो गया। Whose mother was blue eyed marries a blue eyed woman, blue eyed woman से उसकी शादी हुई।
ठीक है, तो अब द चिल्ड्रन विल बी, अब, अब चिल्ड्रन कैसे होंगे, अब हमें फिर से इसको क्रॉस कराना है कि चिल्ड्रन कैसे होंगे, फिर से हम इसको क्रॉस कराते हैं, capital B small B small B small B. अब वापस से हम चेकर बोर्ड बना लेते हैं, कैपिटल बी स्मॉल बी, यहाँ पे स्मॉल बी स्मॉल बी, तो क्या आ गया हमारा, capital B small B small B small B capital B small B small B small B, यानी हमारे क्या हो गए, दोनों जो आए ये क्या है, ये जहाँ पर कैपिटल बी है ये हो गए, अ, ब्राउन, ठीक है, क्योंकि ब्राउन जो है वो, अ, डोमिनेंट है, ब्लू, ब्लू रिसेसिव है, तो ये हो गए हमारे, ये हो गए हमारे ब्राउन, ठीक है, और ये आ गए ब्लू, तो दोनों इक्वल रेशियो में आए, ब्राउन और ब्लू इक्वल रेशियो में आ गए। तो ऑप्शन हम देखते हैं both blue eyed and brown eyed one is to one, यानी एक ऑप्शन इसका जो है वो करेक्ट ऑप्शन हो गया कि दोनों जो है ब्राउन आई और ब्लू आई इक्वल रेशियो में आए हैं। ये हमने क्यों लिया हेट्रोजाइगस, क्योंकि इसकी मदर जो थी, अ, brown eye man whose mother was blue eye, brown eye man था बट उसकी मदर जो थी वो ब्लू आई थी, इसका मतलब ये कंडीशन होगी हेट्रोजाइगस, क्योंकि स्मॉल बी उसका मदर से आएगा ब्लू आई का, तो कैपिटल बी स्मॉल बी, और उसके बाद ब्लू आई, अ, वुमेन के साथ उसकी शादी हुई तो बी बी, और इसको हमने जब क्रॉस कराया तो 50% ब्राउन आई आए, 50% ब्लू आई आए, तो उसका first option both blue eyed and brown eyed one is to one ratio में आ गया, तो ऑप्शन 1 करेक्ट हो गया। So thank you, thanks for watching, आपको समझ में आए होंगे। So thanks, thanks for watching, please like, subscribe and share.